क्या अभिशेक कुमार ने दिया खानजादी को दुखा और किसी और के साथ डेट कर रहे हैं क्या है पुरी दीटेल आखे सोशल मेडिया पे क्यों अभिशेक कुमार को चीटर कहके बुलाया जा रहा है आईये जाने हैं आपको बता दे कि बिग बॉस सीजन 17 में अभिशेक कि जोरी को लोगों ने खुब एप्रिशेट किया खोट सरहा हलाकि अभिशेक तो आये थे इशा मालविया के पीछे-पीछे कहा जा रहा है कि इशा आ रहे थी शो में और फिर मेकर्स ने उनके एक्स बॉइफ्रेंड की एंट्री करवाई गई थी और स्टेज पर ही मजाग करते थे और फिर इनका जो हदी मजाग कIP लोगों को पसंद आ गया dictam लोगों ने अभिशेक और खांजादी को अभिजादी बना दिया यह तो अभिशेक और खांजादी दोनों को भी नहीं पता जब खानजादी बिक बॉस के घर से बाहर आई तब लोगों ने अभिशेक और खानजादी की जोड़ी उनकी बॉंडिंग को खुमिस किया और फिर फैंस ये बेट कर रहे थे ये उमीद लगाए बैठे थे कि खानजादी के बाद अब जब अभिशेक शो से बाहर आईगी त लेकिन अब तक नहीं हुआ अब ये कहा जा रहा है कि अभिशेक कुमार किसी और के साथ डेट कर रहे हैं कहा जा रहा है कि अभिशेक कुमार पलक को और को डेट कर रहे हैं हलांकि पलक के कई पोस्ट के जरिए लोगों ने उस पर अभिशेक के नाम से कॉमेंट किया तो कई अभिशेग बिग बॉस के घर में थे तब पलक उन्हें काफी सपोर्ट किया करती थी पलक पहले से कहती थी कि मैं जानती हूँ अभिशेग जो है वो लास्ट में लाइट आफ करके ही शोर से बाहर आएगा और अभिशेग ने अपने रीसेंट व्लॉक में बताया कि वो हाल ही में 15 दिन पहने फलक सी मिले है तो अब इन सब पर भी क्या कहा जा सकता है यह अभी तक कुछ भी मैंने बता सकती क्लियर ली क्योंकि इस सब को लेकि अभिशेग की और से कुछ भी क्लियरिफिकेशन नहीं अभिशेग तो उन्हें अपने दोर स्थी बता रहे हैं ठाजीशन पर इन वटेग्वार्शिक कर रहे हैं यह हृँ भी भुड़ा कहह रहे हृँ कि अभीशेग जो है फांजादِ को ची ट्षट किया और अभिशेग ने खांजादी को दोखा दी और पलग के साथ डेट पर तो हो सकता है कि खानजादी इस वज़छे भी अथिशेक को अनफॉलो कर सकती है कि जासा आप क्या कहना चाहते इन सब पे आपको क्या लगता है कि अभी शेक ने सच्चमुच खाणजादी को धोखा दिया है जो भी लगता है कॉमेंट करें और भी अब्डेट के लिए सब्सक्राइब करें अब्शक्राइब तो